इस तरह हैरी को पाँच सप्ताह तक अपने जादूगर मित्रों की कोई खबर नहीं मिली। इस साल की गर्मी की छुट्टियाँ भी पिछले साल जितनी ही बुरी बीत रही थीं। सिर्फ़ एक, एक छोटा सा सुधार हुआ था। हैरी को इस बात की इजाज़त मिल गई थी कि वह अपनी उल्लू हेडविग को रात में बाहर छोड़ दिया करे। बहरहाल इसके लिए उसे वह यह वादा करना पड़ा था कि वह उसके माध्यम से अपने दोस्तों को ख़त नहीं भेजेगा। वर्नोन अंकल ने यह इजाज़त मजबूरी में दी थी क्योंकि अगर हेडविग को चौबीसों घंटे पिंजरे में बंद रखा जाता तो वह बहुत हुड़दंग मचा देती। वेंडेलिन नामक जादूगरनी के बारे में लिखने के बाद हैरी एक बार फिर यह सुनने के लिए रुका कि कहीं कोई जाग तो नहीं गया। अंधेरे घर की खामोशी में सिर्फ़ उसके मोटे मौसेरे भाई डडली के खर्राटों की आवाज़ दूर सुनाई दे रही थी। उसने सोचा, बहुत रात हो गई होगी। हैरी की आँखें थकान के मारे जल रही थीं। शायद वह इस निबंध को कल रात को पूरा कर लेगा। अपने उसने अपनी दवात का ढक्कन बंद किया और अपने बिस्तर के नीचे से तकिए का एक पुराना कवर निकाला। फिर उसने टॉर्च, जादू का इतिहास, अपना निबंध, कलम और दवात उस तकिए के कवर में भरे। इसके बाद वह बिस्तर से उतरा और सारा सामान बिस्तर के नीचे वाले फर्श पर रखे एक उखड़े हुए बोर्ड के नीचे रख दिया। फिर वह उठकर खड़ा हुआ, हाथ फैलाकर अंगड़ाई ली और बिस्तर के पास वाली टेबल पर रखी चमकने वा, वाली अलार्म घड़ी में समय देखा। रात के एक बज चुके थे। हैरी के पेट में एक अजीब सी हलचल हुई। उसे पता भी नहीं चला था कि वह पूरे एक घंटे पहले तेरह साल का हो गया है। हैरी के बारे में एक और असामान्य बात यह थी कि उसे अपने जन्मदिनों से बहुत कम उम्मीदें रहती थीं। उसे ज़िंदगी में कभी कोई बर्थडे कार्ड नहीं मिला था। डर्सली दंपति दो सालों से हैरी के जन्मदिन को पूरी तरह अनदेखा कर रहे थे और उसके पास यह मानने का कोई कारण नहीं था कि वे इस जन्मदिन को याद रखेंगे। हैरी अंधेरे कमरे में हेडविग के बड़े खाली पिंजरे के पास से होता हुआ खाली खिड़की के पास पहुँचा। वह उसकी चौखट पर झुका। उसे अपने चेहरे पर रात की ठंडी हवा महसूस हुई। कंबलों के भीतर काफ़ी देर तक रहने के बाद उसे यह हवा बहुत अच्छी लग रही थी। हेडविग दो रातों से गायब थी, लेकिन हैरी इस बात से परेशान नहीं था। वह पहले भी कई बार लंबे समय तक गायब रह चुकी थी। बहरहाल हैरी चाहता था कि हेडविग जल्दी लौट आए। इस घर में वही थी जो उसे देखकर नाक भौं नहीं सिकोड़ती थी। हैरी अपनी उम्र के हिसाब से अब भी थोड़ा छोटा और दुबला दिखता था।
लेकिन पिछले एक साल में वह कुछ इंच लंबा हो गया था। बहरहाल, उसके काले बाल अब भी पहले जैसे ही थे। उसकी लाल को, लाख कोशिशों के बाद भी वे हमेशा बिखरे रहते थे। मोटे चश्मे के नीचे उसकी आँखें चमकदार हरी थीं। इसके अलावा उसके माथे पर एक पतला सा निशान भी भी था, जिसका आकार बिजली चमकने की तरह था। हैरी की तमाम असामान्य चीज़ों में यह निशान सबसे असाधारण बात थी। डर्सली दंपति दस साल तक उससे यह झूठ बोलते आए थे कि यह उस कार दुर्घटना में बना था, जिसमें उसके माता-पिता की मौत हुई थी, जबकि सच्चाई तो यह थी कि लिली और जेम्स potter की मौत कार दुर्घटना में नहीं हुई थी, उनकी हत्या हुई थी। इस सदी के सबसे भयावह शैतानी जादूगर लॉर्ड वोल्डेमॉर्ट ने उन्हें मार डाला था। उसने हैरी को भी मारने की कोशिश की थी, लेकिन हैरी बच निकला। वोल्डेमॉर्ट के शाप से उसके माथे पर सिर्फ यह निशान बना और इसके बाद वोल्डेमॉर्ट के शाप ने पलटकर उसी पर हमला कर दिया। वोल्डेमॉर्ट को जान के लाले पड़ गए और वह भाग खड़ा हुआ। हॉगवर्ट्स में हैरी की उससे फिर मुठभेड़ हुई। अंधेरी खिड़की के पास खड़े-खड़े जब हैरी ने वोल्डेमॉर्ट से अपनी आखिरी मुठभेड़ याद की तो उसको यह मानना पड़ा कि अपने तेरहवें जन्मदिन तक पहुंचना उसकी खुशकिस्मती थी। हेडविग को तलाशने की कोशिश करते हुए उसने तारों भरे आसमान को गौर से देखा। शायद वह अपनी चोंच में कोई मरा हुआ चूहा लटकती हुई उसके पास आ पास आ जाए और शाबाशी की उम्मीद करे। वह छतों के ऊपर के आसमान को यूं ही देख रहा था कि तभी उसे एक बहुत अजीब चीज़ दिखी। उसे स्थिति को समझने में थोड़ा वक्त लगा। चांदनी में हैरी को एक बड़ा और अजीब सा जीव दिखा जो हर पल बड़ा होता जा रहा था और अपने पंख फड़फड़ाते हुए उसकी तरफ आ रहा था। हैरी एकदम चुपचाप खड़े-खड़े उसे नीचे और नीचे आते देखता रहा। एक पल के लिए वह झिझका। उसने अपने हाथ खिड़की के हैंडल की तरफ बढ़ाए। वह इसे बंद करने के बारे में सोचने लगा, लेकिन तभी वह विचित्र जीव प्रिवेट ड्राइव की स्ट्रीट लाइट के ऊपर पहुंचा, जिसकी रोशनी में पूरी में हैरी को पूरी बात समझ में आ गई। वह तत्काल एक तरफ हो गया। खिड़की में से तीन उल्लू अंदर आए। उनमें से दो उल्लुओं ने तीसरे को पकड़ रखा था, जो बेहोश लग रहा था। वे हल्की सी धम्म की आवाज़ के साथ हैरी के बिस्तर पर उतरे। बीच वाला बड़ा और भूरा उल्लू स्थिर खड़ा स्थिर पड़ा रहा। उसके पैर में एक बड़ा पार्सल बंधा था। हैरी ने बेहोश उल्लू को तुरंत ही पहचान लिया। उसका नाम एरल था और वह वीज़ली परिवार का था। हैरी तत्काल बिस्तर की तरफ भागा। उसने एरल के पैर में बंधी रस्सियां खोलकर पार्सल को अलग किया और और एरल को हेडविग के पिंजरे की तरफ ले गया। हैरी ने धीरे से एक आंख खोलकर धन्यवाद की धीमी सी आवाज़ निकाली और पानी पीने लगा। हैरी बाकी बचे उल्लुओं की तरफ मुड़ा। उनमें से एक उसकी अपनी हेडविग थी, जो बड़ी और सफ़ेद रंग की थी। वह भी एक पार्सल लाई थी और बहुत खुश दिख रही थी। हैरी ने जब उसका पार्सल खोला तो उसने हैरी को अपनी चोंच से प्रेम से कुतरा और फिर वह कमरे में उड़ती हुई एरल के पास जाकर बैठ गई। हैरी तीसरे उल्लू को नहीं पहचान पाया, जो सुंदर और छोटा था। बहरहाल, वह तुरंत समझ गया कि यह कहाँ से आया था, क्योंकि तीसरे पार्सल के साथ ही हॉगवर्ट्स की मोहर वाला खत भी था। जब हैरी ने उल्लू का पार्सल निकालकर उसे मुक्त किया तो उसने महत्वपूर्ण दिखते हुए अपने पंख फड़फड़ाए और खिड़की से बाहर उड़ गया। हैरी अपने बिस्तर पर बैठ गया। उसने झपटकर एरल वाले पार्सल को उठाया और उस पर लिपटे भूरे कागज़ को फाड़ा। अंदर सुनहरे वर्क में एक तोहफ़ा लिपटा था और उसे मिलने वाला पहला बर्थडे कार्ड भी था। कांपती उंगलियों से उसने लिफ़ाफ़ा खोला, जिसमें से दो कागज़ बाहर निकले, एक पत्र और एक अखबार की कटिंग। यह साफ़ था कि कटिंग जादूगरों के अखबार दैनिक जादूगर की थी, क्योंकि श्वेत श्याम तस्वीर में लोग हिल-डुल रहे थे। हैरी ने कटिंग उठाई और उसकी तरफ़ खोल उसकी तरह तह खोलकर उसे पढ़ा। जादू मंत्रालय के मंत्रालय के कर्मचारी ने बड़ा पुरस्कार जीता। जादू मंत्रालय के मगलू वस्तु दुरुपयोग विभाग के प्रमुख आर्थर वीज़ली ने दैनिक जादूगर का वार्षिक ग्रैंड प्राइज़ गैलियन ड्रॉ जीता है। खुशी से झूम रहे मिस्टर वीज़ली ने दैनिक जादूगर को बताया, हम इस पैसे से मिस्र के गर्मियों गर्मी की छुट्टियाँ मनाने जाएँगे, जहाँ हमारा सबसे बड़ा बेटा बिल जादूगरों के बैंक ग्रिंगॉट में शापनाशक है। वीज़ली परिवार मिस्र में एक महीने तक ही रहेगा क्योंकि इस परिवार के पाँच बच्चे हॉगवर्ट्स में पढ़ते हैं और उन्हें स्कूल के नए सत्र की शुरुआत के लिए सितंबर में वहाँ पहुँचना है।